Sunny Deol का Imtiaz Ali की ज़िंदगी में क्या योगदान है?
योगदान ये है कि Sunny Deol ने मुझे, जैसा कहते हैं, मेरी पहली फिल्म दी, यानी कि वो Sunny Deol वो producer हैं जिन्होंने मुझे कहा कि आप मेरे लिए फिल्म बनाइए। यानी मैं उनके पास गया, सोचा ना था कि कहानी लेकर के। मेरा आ, आ, प्लान था Abhay Deol के साथ एक फ़िल्म बनाने का। तो इधर उधर की ठोकरें मैं खा रहा था, फिर सनी जी के कान में बात पड़ी होगी कि अभय कोई फिल्म प्लान कर रहा है, तो मुझे बुलाया गया कि ये क्या हो रहा है, मुझे पहले मैं अप्रूव करूँगा तब ये फिल्म बनेगी और फिर मैं प्रोड्यूस करूँगा ताकि मैं ठीक से बनाऊँ फिल्म। तो मुझे बहुत डराया गया कि ये तो एक्शन हीरो है, एंग्री मैन है, तो तुम इसको ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हो जिसमें खुद हीरो ही थप्पड़ खाता है, तो ये तो बात सही नहीं है, ये तो नहीं होने वाला बात काम है। फिर फिजिकली भी काफ़ी स्ट्रांग है, अगर गुस्से में इन्होंने तुमको थप्पड़ वप्पड़ मार दिया तब क्या होगा। सो, उसके पहले मैं किसी ऐसे स्टार से मिला भी नहीं था।
रियली?
हाँ, नहीं मिला था। टेलीविज़न में था उतना, मतलब दूर से देखा था सारे सारों को, बट ऐसे मिला नहीं था। तो इनसे मैं मिला। ये Shimla, so I had to go and narrate to him and for him to, if he would like it, he would you know take it forward. तो <clears throat> इनसे मैं मिला एक कम होटल के कमरे में। इन्होंने कहा कि अच्छा अभी तो मैं शूट करने को आया हुआ हूँ, जिस दिन आ, मतलब या तो रात को कभी कर लेंगे या अर्ली मॉर्निंग पे, या जिस अगर बारिश वारिश होती है। उसी वक्त बारिश हुई, उसी वक्त मैंने नरेशन स्टार्ट कर दिया और उसी के दो घंटे के अंदर अंदर उन्होंने कह दिया कि हाँ ठीक है, बना रहा हूँ मैं फिल्म, खाना खा लें क्या? <laughs> तो क्योंकि मैं बोलता जा रहा था, बोलता जा रहा था। तो बट बहुत ही शर्मीले इंसान, पूरी जो जो स्टीरियोटाइप था उनका वो सब ब्रेक हो गया। बहुत शर्मीले, बहुत कायदे से बात करने वाले, वेरी सेंसिटिव। सो उन्होंने कहानी सुनी, कहानी सुनी, कहानी सुनी, कहानी सुनी। उन, उन्होंने पूछा नहीं कि मैं कहाँ से आया हूँ, क्या किया मैंने ज़िंदगी में, थिएटर किया है, टेलीविज़न किया है कई सालों तक, लिखा है, कुछ नहीं। हाँ ओके शुरू करो, start. And I started that एक बार क्या होता है, एक लड़का होता है, व्हाटएवर। बोलता गया, बोलता गया, बोलता गया, बोलता गया, and after that he said okay, बस ये था। इस जो अभी इतनी तफसील में हम लोगों ने गुफ्तगू की कि मेरी ज़िंदगी क्या थी, मैंने क्या किया, कौन से सिनेमा थिएटर के किस प्रोजेक्शनिस्ट के साथ या कौन से एन के शर्मा के साथ या so on and so forth, इब्तिदा में कौन से नाटक किए, टेलीविज़न में क्या किया, all of that was with me. You know, this is the important thing for young people. It's not as though you can write in the resume, वो बात नहीं होती, आपके अंदर होनी चाहिए ना वो चीज़। तो तो सनी ने सुना, उसने सबकॉन्शियसली बोला हाँ ये ठीक है, ये बना लेगा लगता है फिल्म, कहानी अच्छी है, ठीक है। So Sunny Deol has a very important position in my life because he is the one who gave me my first film to do.